सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope बढ़िया होंगे और अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में क्या स्पेशल है? तो आज की वीडियो में मेरे को एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। मेरे को एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि भैया आप बताओ कि solar panel से क्या हम ए, मतलब बल्ब वगैरह, लाइट वगैरह, Electricity कैसे जनरेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। मतलब इस टाइप का था, Electricity जनरेशन करना था solar panel से। तो दोस्तों मेरे पास तो बड़े वाले solar panel नहीं है, पर छोटा वाला solar panel है। तो उससे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे हम Electricity जनरेट कर सकते हैं, उसका कैसे मतलब फेक क्या है, क्या मतलब फेक है कि रियल है। मतलब जैसे आप लोगों ने थंबनेल में देखा है ना, वही बताने वाला हूँ कैसे करते हैं, पूरा कॉन्सेप्ट बताऊंगा आप लोगों को। तो ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करूँगा, चार से पाँच मिनट में ख़त्म हो जाएगी। इसके इससे पहले हम क्या-क्या टॉपिक कवर करने वाले हैं ये देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स रुकिए, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हम इस टाइप के solar panel से इस टाइप के 220 वोल्ट के बल्ब जलाने वाले हैं। तो जी हाँ दोस्तों, क्या ये रियल है ये जानेंगे हम वीडियो को एंड में, इसलिए आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड जल्दी से हम जान लेते हैं कि आज की वीडियो में हम क्या-क्या टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे solar panel क्या होता है और सोलर एनर्जी क्या होती है। फिर उसके बाद हम जानेंगे solar panel से हम Electricity कैसे जनरेट करते हैं। फिर हम छोटे और बड़े solar panel के बारे में जानेंगे। और फिर हमारा फाइनल टॉपिक जो हम 4 वोल्ट के पैनल से हम 220 वोल्ट का एलईडी बल्ब जला सकते हैं या नहीं जला सकते हैं, कैसे क्या होता है, और आखिरी में हम कंक्लूजन की तरफ चलेंगे। तो फ्रेंड्स जल्दी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं solar panel की। तो solar panel के अंदर कुछ इस टाइप के कंपोनेंट होते हैं। इसके अंदर जो मेन कंपोनेंट होता है वो सोलर सेल होता है। इन्हीं सेल जो हैं आपस में सीरीज में और पैरेलल में जुड़ के बड़े-बड़े करंट बना देते हैं। तो फ्रेंड्स करंट यानी एम्पियर और ये वोल्टेज इंक्रीज करते हैं यही सेल्स। और दोस्तों ये सेल्स जब धूप में आते हैं तो ये फोटो इलेक्ट्रिक सेल्स होते हैं, और ये सेल्स जब धूप में रखे जाते हैं तो इसके अंदर से Electricity जनरेट होती है। उस एनर्जी जो Electricity होती है उस एनर्जी को हम सोलर एनर्जी कहते हैं। और सोलर एनर्जी से फ्रेंड जो हमारा सेकंड टॉपिक है सोलर Electricity कैसे बनती है, वो भी मैं आपको इसी में बता दिया हूँ कि उन्हीं सोलर सेल में जब फोटो इलेक्ट्रिक डायोड उनको कहते हैं या फिर सोलर सेल भी कह देते हैं, उन्हीं में जब लाइट पड़ती है तो उसमें से सोलर Electricity जनरेट होती है। इस पर डिटेल वीडियो बन सकती है, बट वीडियो को ज़्यादा लंबी ना करते हुए मैं छोटे से मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे होता है ये सब। बहुत लंबी प्रोसेस होती है फ्रेंड्स, और वो मतलब जानना ज़रूरी भी नहीं है। तो यहाँ पे हमारा इस टाइप से Electricity जनरेट हो जाती है। तो हमने दो टॉपिक कवर कर लिए। अब हमारा थर्ड टॉपिक आ जाता है फ्रेंड्स, बड़े और छोटे solar panel में अंतर क्या होता है। तो बड़े solar panel में क्या होता है कि बड़े solar panel में बहुत सारे इलेक्ट्रिक जो फोटो इलेक्ट्रिक सेल्स होते हैं, जिसको मैंने बोला सोलर सेल, वो बहुत सारे होते हैं, वो सीरीज और पैरेलल में जुड़ के ज़्यादा करंट और वोल्टेज बना देते हैं। बट जो छोटे solar panels होते हैं तो उसमें क्या होते हैं, कम सोलर प्लेट्स होती हैं जिसको हम सोलर सेल्स कहते हैं, तो कम सोलर सेल्स लगाई जाती हैं जिससे उस छोटे solar panel में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो यही डिफरेंस है। तो फ्रेंड्स अब हम अपने फाइनल एंड आखिरी टॉपिक पर जाते हैं कि solar panel से क्या हम वो जला सकते हैं, बल्ब जला सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये टॉपिक आगे से कनेक्टेड है, तो फ्रेंड्स से मैं बताता हूँ क्यों, तो इसको थोड़ा सा मैं explain करता हूँ थोड़ा सा डीपली। तो फ्रेंड्स ज़्यादा बेहतर ये रहेगा कि हम इस कॉन्सेप्ट को एक्सपेरिमेंट के साथ समझें। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास सोलर प्लेट है, एक छोटी सी फोर वोल्ट वाली, इस पर पॉजिटिव नेगेटिव होता है, मैंने जो कि आप लोगों को दिखा चुका है। तो इस पर पॉजिटिव नेगेटिव वाला भी केस होता है भैया? जी हाँ दोस्तों, मैंने आप लोगों को ये नहीं बताया था कि पॉजिटिव नेगेटिव भी होता है। जब हम सोलर सेल बनाते हैं, हम नहीं, बड़ी बड़ी कंपनियां जो बनाती हैं, तो उस पर पॉजिटिव नेगेटिव भी होता है, जिस कारण से हम सीरीज और पैरेलल में जोड़कर हम वोल्टेज और एम्पियर को इंक्रीज़ कर सकते हैं इनको, ये सोलर प्लेट की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले हम 220 वोल्ट बल्ब जलाने से पहले हम यहाँ पर 4 वोल्ट का बल्ब जलाकर देखते हैं ये जलता है कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये 4 वोल्ट का बल्ब आसानी से जल रहा है, थोड़ा सा हिल रहा है, तो इस कारण से ये मतलब ब्लिंक करते हुए दिख रहा था, लेकिन हम इसको धूप में ले जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो आप लोगों को पता होगा कि धूप में ले जाने से ही ये अच्छे से वर्क करते हैं। तो यहाँ पर मैं धूप में ले आया हूँ और आप लोगों को अंधेरे साइड में ले जाकर दिखाता हूँ कि ये जलता है कि नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जल रहा है, ब्राइटनेस कम है। क्यों कम है? क्योंकि ये उतना ज़्यादा एम्पियर नहीं देता है फ्रेंड्स, मतलब उतना ज़्यादा करंट ये नहीं देता है। तो फ्रेंड्स अब एक बढ़िया सा सवाल आ जाता है अपने पास कि क्या हम इन छोटे-छोटे solar panel से 220 वोल्ट के बल्ब को जला सकते हैं? तो इसका दो आंसर है फ्रेंड्स, हाँ और ना। तो फ्रेंड्स आप मेरे मुंह से क्या सुनना चाहेंगे? <laughs> तो इसका सीधा सीधा मेरे मुंह से आंसर है ना, नो। तो फ्रेंड्स भागिएगा मत कि थंबनेल में तो दूसरा बताया था, यहाँ दूसरा हो रहा, तो ऐसा नहीं है, इसमें से हम जला सकते हैं। कैसे जला सकते हैं? तो इस टाइप के हमको बहुत सारे solar panel, मैं आप लोगों को अपना राय भी दूंगा आखिरी तक, इसलिए आखिरी तक आप लोग जुड़े रहिए। इस तरह हम बहुत सारे solar panel लेंगे, उनको सीरीज में जोड़ेंगे, पैरेलल में जोड़ेंगे, जिससे हमारा ये, ये, हमको इतने सारे solar panel लेने पड़ेंगे कि हम इसको 5 एम्पियर लगभग और 12 वोल्ट तक लगभग बना लें। और इससे क्या होगा? इससे ये होगा फ्रेंड्स कि हमारा ये बड़े वाले solar panel जैसे वर्क करने लगे। अब बहुत बड़े वाले solar panel जैसे तो नहीं, बट ए, मतलब ठीक ठाक solar panel जैसे वर्क करने लगेगा। उसके बाद हमको दोस्तों क्या चाहिए होगी, एक बैटरी चाहिए होगी। जी हाँ दोस्तों, बैटरी चाहिए होगी। तो आप तो अभी बोल रहे थे बैटरी नहीं, हमको तो वो जलाना है, टू ट्वेंटी वोल्ट वाला बल्ब जलाना है तो फ्रेंड्स वो भी जला सकते हैं। बट सुनिए तो पहली पूरी बात तो सुन लीजिए। बैटरी लेना है, बैटरी के बाद एक इन्वर्टर भी लेना पड़ेगा। हैं, इन्वर्टर भी लेना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, इन्वर्टर भी लेना पड़ेगा। और इसी तरह होती हैं फ्रेंड्स, जो बड़े वाले solar panel होते हैं ना, उसको भी हम बैटरी और इन्वर्टर से ही चला के बल्ब जलाते हैं, डायरेक्ट उसको कनेक्ट करके नहीं जलाते हैं फ्रेंड्स। यदि आपके मन में ये कन्फ्यूज़न था तो इसको दूर कर लीजिए फ्रेंड्स। डायरेक्ट हम solar panel से नहीं जला सकते हैं क्योंकि, क्योंकि solar panel हमको डीसी करंट देते हैं, जो 220 वोल्ट वाले बल्ब होते हैं वो एसी करंट से चलते हैं, तो हम नहीं जला सकते हैं। सीधा सीधा जवाब था। और हम इस जो, जो दूसरा तरीका बताया था कि मैं बैटरी लेंगे, फिर उसके बाद हम इन्वर्टर जोड़ेंगे उसके साथ, तब हम जला सकते हैं दोस्तों। बट मेरा रिकमेंडेशन है कि यदि आप यूज करते हैं तो छोटे वाले solar panel का यूज मत कीजिए, आप बड़े solar panel का ही खरीदिए मार्केट से, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वो हो जाएगा और इससे ज़्यादा आपको आउटपुट नहीं मिल पाएगा। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी, भी मतलब वीडियो पसंद आई होगी और आप लोगों की थोड़ा सा यूजफुल नॉलेजफुल लगा। और आप लोग कमेंट कर सकते हैं कि मैं इस पर और डिटेल पर वीडियो बनाऊं या नहीं। यदि आप चाहते हैं तो मैं इसकी, इसके ऊपर और डिटेल पर वीडियो बना सकता हूं। तो फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा सा ज़्यादा लंबी हो गई है तो वीडियो को अब हम एंड कर देते हैं। तो thanks for watching, bye bye दोस्तों, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।